आज दिनांक है 10 मार्च। आज बात करेंगे दुनिया की Breaking News के बारे में। दोस्तों, सबसे पहली खबर आ रही है कर्नाटक से। पार्किंग को लेकर पुलिस से बहस कर रही लड़की को महिला एसआई ने जड़ा थप्पड़। मैं आपको वीडियो दिखाता हूं। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली इस वीडियो को शेयर करने वालों ने महिला दिवस से भी जोड़ दिया। यह घटना 7 मार्च की है, जब मांड्या शहर में उस लड़की ने अपनी स्कूटी नो पार्किंग एरिया में खड़ी की। पुलिस ने स्कूटी को सीज करने की कार्रवाई भी शुरू कर दी। मुश्किल वक्त में इंडिया बना पाकिस्तान का सहारा, कोरोना से जंग के लिए उपलब्ध कराएगा कोरोना वैक्सीन। पाकिस्तान को भारत निर्मित कोरोना वैक्सीन की मुफ्त खुराक मिलेगी, जो उसकी 20% आबादी को कवर करेगी। भारत पैंसठ देशों को कोविड 19 वैक्सीन की आपूर्ति कर रहा है, जबकि कई देशों ने अनुदान के आधार पर टीका प्राप्त किया है। इसमें नेपाल, भूटान और बांग्लादेश जैसे पड़ोसी देश शामिल हैं। नदी में फंसा हिरन कर रहा था बाहर निकलने की कोशिश, अचानक दो मगरमच्छ ने कर दिया अटैक। देखिए वीडियो। एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक हिरन को अपनी बेवकूफ़ी की वजह से मगरमच्छ का शिकार बनना पड़ता है। यह वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है। sushant सिंह राजपूत की मौत का ड्रग्स कनेक्शन। एक्टर का ड्रग सप्लायर हेमंत साहा चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में सोमवार को गोवा से हुआ था गिरफ्तार। sushant सिंह राजपूत को कथित रूप से ड्रग सप्लाई करने वाले पेडलर हेमंत साहा और महाराज को पणजी की एक अदालत ने चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने सोमवार को गोवा से तीन लोगों को अरेस्ट किया था, जिसमें हेमंत साहा भी शामिल था। साहा के पास जीरो दशमलव तेईस ग्राम एलएसडी और तीस ग्राम चरस बरामद किया गया था। एक सवाल हर भारतीय के मन में आ रहा है कि कोरोना वैक्सीन लगने के बाद क्या मास्क से छुटकारा मिल जाएगा? एम्स में ह्यूमन ट्रायल के प्रमुख डॉक्टर संजय राय के मुताबिक मास्क पहनना है या नहीं, इसके दो आधार हो सकते हैं, एक वैज्ञानिक आधार, दूसरा सामाजिक आधार। वैज्ञानिक आधार के बारे में बात कहते हैं, कोई भी टीका सौ फीसदी रिस्क कवर नहीं करता, लेकिन इतना ज़रूर है कि इस तरह के वायरस में धीरे धीरे इन्फेक्शन को रिस्क कम होता जाता है। वैक्सीन लगे या ना लगे, जो लोग बीमार होकर ठीक हो जाते हैं वो लोग बीमारी के खिलाफ प्रोटेक्टेड फूल तैयार करते हैं, जिसमें टीका लगने वाले लोग धीरे धीरे जुड़ते चले जाते हैं। इसलिए ये कहना कि वैक्सीन लगे लोगों में ही सिर्फ कोरोना संक्रमण का रिस्क कम है, ये सही नहीं है। बीमारी से ठीक हुए लोगों को लोगों पर भी ये बात लागू होती है। वैज्ञानिक आधार पर दोनों तरह के लोगों को मास्क पहनने से छूट दी जा सकती है।
लेकिन डॉक्टर संजय वैज्ञानिक आधार को सामाजिक आधार से जोड़ते हुए आगे कहती हैं कि अगर बाहर दो लोग मास्क नहीं पहनेंगे तो बाकी लोग भी मास्क पहनना छोड़ देंगे। भीड़ में यह पहचानना कि किसे बीमारी हुई है, किसने टीका लगाया है, ये मुश्किल होता है। इसलिए किसी भी जगह जहां लोगों का जमावड़ा है वहां मास्क पहनना जरूरी किया गया है। जब तक भारत में यह नियम लागू है, जनता को इस नियम को फॉलो करना चाहिए, वरना अचानक से कोरोना के मामले में इजाफा देखने को मिल सकता है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इंदौर में माफियाओं को कड़ी चेतावनी दी। उन्होंने सोशल मीडिया पर दुनिया भर में ट्रेंड हो रही पारी गर्ल के अंदाज में चेतावनी देते हुए कहा कि प्रदेश में माफियाओं के लिए कोई जगह नहीं है। अगली खबर कानपुर से आ रही है। दरोगा के बेटे ने अपने दोस्त संग तेरह साल की लड़की के साथ किया रेप। कानपुर के सजेती क्षेत्र में महिला रिपोर्टिंग चौकी के उद्घाटन ने कुछ घंटे बाद ही खेत से चारा लेकर लौट रही किशोरी से दरोगा के बेटे ने अपने साथी के साथ मिलकर गैंगरेप किया। पीड़ित परिवार थाने जा रहा था तो दरोगा के बड़े बेटे ने गाली गलौज कर धमकी दी। किसी तरह पीड़िता थाने पहुंची तो हड़कंप मच गया। मौके पर एसपी ग्रामीण, सीओ पुलिस टीम के साथ पहुंचे। गांव में नहीं है नेटवर्क, ऑनलाइन क्लास के लिए बच्ची को हर रोज जाना पड़ता है पाँच किलोमीटर दूर। एक वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है, जिसमें एक बच्ची किसी पुलिया पर बैठकर पढ़ाई करते हुए नजर आ रही है। हम सभी को पता है कि कोरोना वायरस के आने के बाद से ही तमाम स्कूल शिक्षा से लेकर उच्च शिक्षा तक सब कुछ ऑनलाइन दुनिया की ओर शिफ्ट हो चुका है। जो पहले स्कूलों में जाकर पढ़ाई किया करते थे, कोरोना के कहर से उन्हें अब मोबाइल फ़ोन में वर्चुअल दुनिया में पढ़ाई करने पर मजबूर कर दिया है। तो ये थी आज की खबरें, आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइए, और ये खबर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिए। धन्यवाद खबरें देखने के लिए।